The Dawn Express, आईना सच का।
नमस्कार, the dawn express में आप सबको हार्दिक शुभकामना है। आशा है आप सब सुखी और स्वस्थ होंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने Mann ki baat कार्यक्रम की सातसठवीं कड़ी में कोरोना वायरस और कारगिल विजय दिवस समेत कई मुद्दे पर देशवासियों के सामने चर्चा की। प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi mann ki baat कार्यक्रम के जरिए देशवासियों को संबोधित कर रहे हैं। ग्यारह जुलाई को प्रधानमंत्री ने ट्वीट कर कहा था कि जो भी Mann ki baat कार्यक्रम के लिए कोई भी सलाह देना चाहते हैं तो विभिन्न माध्यम से दे सकते हैं। उन्होंने कहा कि आज के ही दिन इक्कीस साल पहले भारतीय सेना ने भारतीयों की जीत का झंडा फहराया था। मोदी ने कहा कि मैं बोरी में साथ ही भारत के सच्चे सपने की जन्म देने वाली माताओं और नमन करता हूं। आइए सुनते हैं मोदी ने क्या कहा। प्यारे देशवासियों नमस्कार। आज छब्बीस जुलाई है। आज का दिन बहुत खास है। आज कारगिल विजय दिवस है। इक्कीस साल पहले आज के दिन कारगिल के युद्ध में हमारे सेना ने भारत की जीत का झंडा फहराया था। कारगिल का युद्ध जिन परिस्थितियों में हुआ था वो भारत कभी नहीं भूल सकता। पाकिस्तान ने बड़े बड़े मंसूबे पालकर भारत की भूमि हथवाने और अपने वहाँ चल रहे आंतरिक कलहों से ध्यान भटकाने को लेकर दुस्साहस किया था। आप कल्पना कर सकते हो, ऊंचे पहाड़े पर बैठा हुआ दुश्मन और नीचे से लड़ रहे हमारे सेना, हमारे वीर जवान। लेकिन जीत पहाड़ी ऊंचाई की नहीं, भारत की सेनाओं की ऊंचे हौसले और सच्ची वीरता को हुई। साथियों, उस समय मुझे भी कारगिल जाने और हमारे जवानों की वीरता की दर्शन का सौभाग्य मिला। वो दिन मेरे जीवन में सबसे अनमोल क्षेत्रों में से एक है। मैं देख रहा हूँ कि आज देश भर लोग कारगिल विजय की याद कर रहे हैं। सोशल मीडिया पर हैशटैग Courage in kargil के साथ लोग अपना वीरों को नमन कर रहे हैं, जो शहीद हुए उन्हें श्रद्धांजलि दे रहे हैं। मैं आज सभी देशवासियों की तरफ से हमारे इन वीर जवानों को साथ साथ उनकी माताओं को भी नमन करता हूं, जिन्होंने माँ भारती के सच्चे सपनों के जन्म दिया। मेरे देश को नौजवानों से आग्रह है कि आज दिन भर कारगिल विजय से जुड़े हमारे जांबाजी की कहानियाँ, वीर माताओं की त्याग के बारे में एक दूसरे के बताइए, शेयर करें।
कारगिल के युद्ध की इक्कीस साल की वक्त बीत चुका है और छब्बीस जुलाई को एक बार फिर भारतीय सेनाएं विजय दिवस के रूप में मना रही है। इस दिन के साथ कई यादें ताज़ा हो जाती है। कैसे पाकिस्तान ने भारत के इलाके में कब्जा किया और फिर कैसे भारत के बहादुर सैनिकों ने अपना खून बहाकर कारगिल की पहाड़ियों की फतह किया। इंसान के साथ ही इस अहम लड़ाई में मशीनों का भी बेहद अहम योगदान रहा है। भारत के कई हथियार ऐसे थे जिन्होंने पाकिस्तान सेना के छक्के छुड़ा दिए थे और घुसपैठियों की पर उखड़ गए थे। आइए एक नज़र डालते हैं ऐसे ही कुछ हथियारों पर जिन्होंने भारत की ओर से कारगिल की बाजी पलटने में अहम भूमिका निभाई। इनमें से सबसे पहले नाम आते हैं बोफोर्स तोप। जब भी कारगिल की लड़ाई की बात होती है तो ये नाम जरूर लिया जाता है। स्वीडन से खरीद गए इस हथियार का ऑपरेशन विजय के समय पाकिस्तानी घुसपैठियों के में घुसपैठियों में सबसे ज़्यादा खौफ देखने को मिली थी।
जब भारतीय सैनिक पहाड़ पर कब्जे के लिए ऊपर चढ़ाई करते थे तो बोफोर्स तोप लगातार पेटियों पर बमबारी करती रहती थी और घुसपैठियों की कोई भी नापाक हरकत करने की मौका नहीं देते थे। दूसरा जो मशीनों का नाम लिया जाता है उसका नाम है मिराज दो हज़ार। ये आम लोगों के बीच अब एक जाना पहचाना नाम है और पाकिस्तान में एयर स्ट्राइक के बाद से ही ये लड़ाकू विमान लगातार सुर्खियों में रहा है। ये बेहद सटीकता से लक्ष्य पर बम गिराने के लिए जाना जाता है और कारगिल के समय भारतीय सेना की मदद के लिए एयरफोर्स की ओर से चलाए गए ऑपरेशन सैफद सागर में इस विमान ने सबसे अहम भूमिका निभाते हुए दुश्मन की नाक में दम कर दिया था। उसके बाद नाम आती है लेजर गाइड्स बम। आसमान की ऊंचाई पर मिराज दो हज़ार अकेला ही नहीं था जिससे पाकिस्तान घुसपैठियों खौफ खा रहे थे, बल्कि विमान में लेज लगे लेजर गाइड्स बम दुश्मन ठिकाने की तबाही को वजह बन रही थी। कारगिल के समय ही मिराज को बेहद सटीकता से मार करने वाली इन बमों और लेजर पैड से लैस किया था, जो उन्नीस सौ अंठानबे में एयरफोर्स के लिए बेहद कारगर साबित हुए। उसके बाद अगले जो मशीनों का नाम आता है उसका नाम है मिग उनतीस, जो कि एक लड़ाकू विमान है। इस विमान ने वायुसेना की ओर से कारगिल में बम गिराने में तो बहुत बढ़ चढ़कर भाग नहीं लिया था, लेकिन फिर भी इसकी तैनाती एक ऐसे काम के लिए की गई थी जिसे नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। जब मिराज दो हज़ार और अन्य विमान पहाड़ियों पर हमले कर रहे थे तो एक आशंका पाकिस्तानी वायुसेना की उन्हें रोकने और निशाने बनाने की भी थी। ऐसे में भारतीय वायुसेना की दो इंजन वाली मिग उनतीस ने आसमान की रखवाली की कमान संभाली थी और पाकिस्तानी एयरफोर्स अपने से कहीं ज्यादा घातक मिग उनतीस को चलते एल ओ सी पर एल ओ सी पार नहीं करने के लिए मजबूर हो गई थी। मिग उनतीस में बियर्ड विजुअल रेंज मिसाइल मौजूद थी और तब पाकिस्तान के पास ये हम ये क्षमता नहीं था। के बाद जो नाम लिया जाता है वो है इंसास, एस ए एफ, करवाइन और ए के फोर्टी सेवन राइफल। तोप और लड़ाकू विमान तो युद्ध में अहम होते ही, लेकिन सैनिकों के हाथ में जो हथियार होता है उसकी अहमियत को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता, क्योंकि असल में कारगिल के समय इन्हीं बहादुरों ने जमीन पर लड़ाई लड़कर चोटियों को दोबारा अपने कब्जे में लिया था। इस दौरान देश में ही बनी इंसास राइफल और एस ए एफ करवाइन सह मशीन गन के साथ रूस की मशहूर ए के फोर्टी सेवन राइफल भारतीय सेना की मोहरों की सीमा और लड़ाई के मैदान के साथ बने थे। कारगिल विजय दिवस सफल ऑपरेशन के नाम पर भारत में छब्बीस जुलाई को मनाया जाता है। इस तारीख के उन्नीस सौ निन्यानवे में यानी उन्नीस सौ निन्यानवे में भारत में सफलतापूर्वक पाकिस्तान को हराकर उच्च चौकियों की कमान संभाली। कारगिल युद्ध साठ से अधिक दिनों तक लड़ा गया था और छब्बीस जुलाई को समाप्त हुआ था। युद्ध का अंत भारत में पहले ही मौजूद सभी क्षेत्रों पर फिर से नियंत्रण के साथ हुआ। कारगिल विजय दिवस इस साल छब्बीस जुलाई को कारगिल युद्धों को नायकों के सम्मान और सम्मान में मनाया जाता है। इस दिन कारगिल द्रास क्षेत्रों और राष्ट्रीय राजधानी नई दिल्ली में मनाई जाती है। भारत के प्रधानमंत्री हर साल इंडिया गेट पर अमर जवान ज्योति पर सैनिकों को श्रद्धांजलि देते हैं।
वहीं अगली खबर इसी खबर से जुड़े है। छह एन सी सी बटालियन में कार्यरत Subedar mejar mahendra singh उन जाबाज में से है जिन्होंने पाकिस्तानी घुसपैठियों को कारगिल से भगाकर वहां फिर तिरंगा फहराया था। राजेंद्र का कहना है कि इसी युद्ध से उन्हें पता चला कि पाकिस्तानी सेना कितनी कमजोर है। सूबेदार मेजर सिंह बताते हैं, मेरी बटालियन तेहर, कुमाऊं, रेजांगला और हवास की टीम को सेना की तीन अलग अलग टुकड़ों के साथ तीन पोस्ट खाली करने का जिम्मा सौंपा गया था। सत्ताईस जुलाई की सुबह पहली किरण के साथ हमने अट्ठानवे दस की चढ़ाई शुरू की। हमें अंदाजा था कि दुश्मन ने पत्थरों में भी बारूदी सुरंगें बिछाई होंगी। आशंका सही थी। एक बारूदी सुरंग से साथी सिपाही सुमेर सिंह का बायां हाथ उड़ गया। इसके बाद भी सुमेर सिंह और दूसरे साथियों की जोश कम नहीं हुआ। घंटों तक दुश्मन के साथ गोलाबारी होती रही। आधे रात से पहले हमने अट्ठावन दस की कब्जे में ले लिया। अट्ठावन दस रिंग के कंटूर में हमने करीब बीस पाकिस्तानी घुसपैठियों को मार गिराया। फिर पॉइंट छप्पन पचासी के लिए चढ़ाई शुरू कर दी। सूरज निकलता ही था कि बारूद सुरंग ने हमारे पांच साथियों की जान ले ली। हमारे बारह और साथी शहीद हो गई। लेकिन जवाबी फायरिंग के पाकिस्तानी फौजियों को हौसले पस्त होने लगे और वो छप्पन पचासी को छोड़कर भाग खड़े हुए। वही अगली खबर कर्नाटक की उडुपी जिले से एक मिसाल पेश करती खबर सामने आई है, जहां एक आशा कर्मी ने एक गर्भवती महिला को आधी रात के अपने ऑटो रिक्शा में करीब बीस किलोमीटर दूर स्थित सरकारी अस्पताल में सुरक्षित पहुंचाया और अगले ही दिन गर्भवती महिला ने उडुपी सरकारी अस्पताल में एक स्वस्थ बच्ची की जन्म दिया। पूरा मामला उडुपी के परवन किला गाँव के है। आशा कार्यकर्ता राजीवी को गुरुवार आधी रात को स्थानीय लोगों ने फोन कर बताया कि एक गर्भवती की हालत ठीक नहीं है और उसे अस्पताल में भर्ती करने की ज़रूरत है। मामले की गंभीरता को समझते हुए राजीवी खुद ऑटो चलाकर महिला को घर पहुंची महिला की घर पहुंची और वहां से उसे ऑटो में अस्पताल ले गए। राजीवी के पास खुद का ऑटो है जिसका इस्तेमाल वह निजी और आर्थिक जरूरतों के लिए करती है। उनके इस मानवीय संवेदना के लिए खुद उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने भी ट्वीट कर उनके इस कदम को सराहा है। वेंकैया नायडू ने कहा कि राजीवी की सेवा अभिनंदनीय है, उनका ये मानवीय मानवीय संवेदना अनुकरणीय है। वो शेष समय में ऑटो चलाकर गर्भवती महिला को सेवा प्रदान करती है। ईश्वर उनके प्रयासों की आशीर्वाद में है। आपको बता दें कि राजीवी परपन किला ग्राम पंचायत के स्वच्छ भारत मिशन का राजदूत भी है। नॉर्थ ईस्ट दिल्ली दंगा मामले में कड़कड़डूमा कोर्ट ने एक आरोपी सेहुल को जमानत दी है। कोर्ट ने बीस हजार रुपये की निजी मुचलके और इतने ही कीमत पर एक गारंटी पर सुहेल को जमानत दी। साथ ही आरोग्य सेतु ऐप डाउनलोड करने की भी शर्त भी रखी। सुनवाई के दौरान कोर्ट ने पाया कि आरोपी पहल आरोपी ने पहले भी जमानत याचिका दाखिल की थी, लेकिन कोर्ट ने सामने कोर्ट के सामने गलत रिपोर्ट पेश करने की वजह से जज ने आरोपी की जमानत याचिका खारिज कर दी थी। सुनवाई के दौरान आरोपी की वकील ने कोर्ट को बताया कि मामले के सिर्फ इसी आरोपी को आरोपी के खिलाफ चार्जशीट दाखिल की गई थी, जबकि आरोपी इस दौरान घटनास्थल की ना तो सी सी टी वी फुटेज में दिखा और न ही दंगे की किसी वायरल वीडियोज में।
इतना ही नहीं, दंगे के दौरान जिन लोगों की गाड़ियां और संपत्ति की नुकसान पहुंचाने की आरोप लगाया है, उनमें से किसी ने भी ना तो आरोपी को पहचाना और ना ही उसके बारे में कुछ कहा। सिर्फ मामले की जांच अधिकारी ने ही आरोपी की पहचान की। उसके अलावा पुलिस के पास आरोपी के खिलाफ कोर्ट और साक्ष्य नहीं है। कोर्ट में दलील दी गई है कि घटना छब्बीस फरवरी के बताई जा रही है। मौके पर मौजूद पुलिसकर्मी ए एस आई वेदपाल ने ना तो सहल को मौके से गिरफ्तार किया और न ही इस बावन डायरी में एंट्री कर थाने में रिपोर्ट किया। आरोपी सुहेल की तरफ से दलील दी गई कि आरोपी चार अप्रैल से नासिक हिरासत में थे, जांच भी पूरी हो चुकी है। ऐसे में आरोपी की ओर जेल में रखने से कुछ हासिल नहीं होने वाला। तथ्यों और परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए आरोपी सुहेल को बीस हजार रुपये की राशि की व्यक्तिगत बॉन्ड और सम्मान राशि की गारंटी पर जमानत दी है। कोर्ट ने सुहेल को सशर्त जमानत देते हुए दिवायत दी कि वो मामले से जुड़ी सुविधाओं के साथ छेड़छाड़ या किसी भी गवाह को प्रभावित नहीं करेगा। जेल से रिहा होने के बाद भजनपुरा थाने के एस एस एच ओ के पास अपना मोबाइल नंबर देना होगा। अपने मोबाइल फोन में आरोग्य सेतु ऐप डाउनलोड करना होगा। वही अगली खबर, कोरोना काल के दौरान देश की कंपनियों में कर्मचारियों की छटनी से Ratan tata काफी आहत है। उन्होंने एक साक्षात्कार में साक्षात्कार के दौरान कोविड नाइन्टीन महामारी की वजह से भारत में कंपनियों में होने वाली छटनी को लेकर नाराजगी जाहिर की है। उन्होंने कहा कि कोरोना वायरस संक्रमण महामारी का मुश्किल दौर कंपनियों की लोगों के प्रति जिम्मेदारी बताती है। उन्होंने कहा कि ऐसा लगता है कि कंपनियों की शीर्ष नेतृत्वकर्ता में सहानुभूति की कमी हो गई है। एक न्यूज वेबसाइट को दिए साक्षात्कार में उन्होंने कहा कि ये वो लोग हैं जिन्होंने कंपनी के लिए काम किया, जिन्होंने अपना पूरा जीवन कंपनी के लिए समर्पित किया। ऐसे संकट की घड़ी में आप उन्हें सपोर्ट देने की बजाय बेरोजगार कर रहे हैं। देश की प्रमुख उद्योगपति Ratan tata ने कहा कि उद्यमियों और कंपनियों के लिए लंबे समय तक काम करते और बेहतरीन प्रदर्शन के लिए कर्मचारियों के प्रति संवेदनशील प्रमुख है। नाराज Ratan tata ने कहा कि कोरोना महामारी की इस दौर में आप अपने कर्मचारियों के साथ ऐसा व्यवहार कर रहे हो, क्या ये आपकी नैतिकता है? उन्होंने अपनी कारोबारी सोच के बारे में भी बताया है कि बिजनेस का अर्थ केवल मुनाफा कमाना नहीं, वो बहुत ज़रूरी है कि जो शेयरधारक, ग्राहक और कर्मचारी आपस में जुड़े हैं, आपको उनके हितों को ध्यान में रखना होगा। Ratan tata ने कहा कि कंपनियों का मुनाफा कमाना गलत नहीं है, लेकिन वो काम नैतिकता से करना जरूरी है। ये सवाल बहुत जरूरी है कि आप मुनाफा कमाने के लिए क्या कर रही हो। उन्होंने कहा कि कंपनियों के लिए यह भी जरूरी है कि वो मुनाफा कमाने के दौरान इस बात का ख्याल रखें कि ग्राहक, शेयरधारक के लिए क्या मानक तय किए जा रहा है। इस प्रकार की तमाम पहलू बेहद महत्वपूर्ण है। फिलहाल प्रबंधकों को ये सवाल खुद से ही लगातार पूछते रहना चाहिए कि जो फैसला कर रही है वो सही है या गलत। वही अगली खबर, संगम नगरी प्रयागराज में भगवान भोलेनाथ का एक ऐसा अनूठा मंदिर है जहां वो न्यायाधीश के रूप में विराजमान होकर अपने भक्तों को दर्शन देने हैं देते हैं और उनके कर्मों पर निर्णय या न्याय करते हैं। भोले बाबा की वह अनूठा मंदिर शिव कचहरी के नाम से जाना जाता है। इस मंदिर में एक दो नहीं बल्कि दो सौ अट्ठाईस शिवलिंग है।
इनमें एक शिवलिंग मुख्य न्यायाधीश के रूप में है और बाकी दूसरे जज जजेज और वकील के रूप में है। शिव कचहरी मंदिर में भोले बाबा की भक्त जा, जाने अनजाने हुए गलतियों की माफ़ी मांगने का उसका प्रायश्चित करने के लिए आता है। कोई चिट्ठी लिखकर अर्जी लगाता है तो कोई शब्द के जरिए, कोई कान पकड़कर अपनी गलती के लिए क्षमा मांगता है तो कोई उठक बैठक करता है। कुंभनगरी प्रयागराज में संगम के नज़दीक गंगा नदी के तट पर स्थित शिव कचहरी मंदिर। इस तरह की तस्वीर आपको दौरान कर सकती है, लेकिन ये नज़ारा यहाँ आमतौर पर पूरे दिन ही देखने को मिलती है। यहाँ भोले भंडारी की दरबार में उनके भक्त अपने गलतियों के लिए माफ़ी मांगने और उसका प्रायश्चित करने के लिए आते हैं। कोई चिट्ठी लिखकर अपना अर्जी छोड़ जाता है, कोई वहाँ स्थित शिवलिंग से सटकर धीमी आवाज़ में शब्दों के जरिए अपना हाजिरी लगाता है। तमाम भक्त इसी तरह कान पकड़कर जाने अनजाने में हुए पापों की मुक्ति पाने के लिए गुहार लगाते हैं। तो बहुत सारे लोग भोले बाबा के सामने कान पकड़कर उठक बैठक करने में करने में भी नहीं हिचकते। कोई अपने कान पकड़कर पांच बार उठक बैठक करता है तो कोई सात, कोई ग्यारह, तो कोई इकतीस बार। साभार, Daily Hunt, Daily Home. धन्यवाद। The dawn express.